गाइस कुछ ऐसा हो गया टेकनोलजी की दुनिया में ऐसे पेटेंट जारी कर दिया है सामसंग ने जिसे देखकर मुझे इतना अंदाजा तो था कि फ्यूचर में टेकनोलजी आने वाली है इतनी जल्दी आ जाएगी सामसंग ने पेटन चारी कर दिया है काम चल रहा है हो सकता है गैलेक्सी नोट 9 में यह चीज आ जाए तो इसको जानने के लिए आगे देखना पड़ेगा तो देखिये वेल्कम बैक गाइस तो लेडिस अपसोड ऑफ टेक्सवामी एड आप सबको पहले ही बता दो यह सबसे बड़िया लाइटिंग सेटम मुझे मिला जहां पर में वीडियो बना सकता है और मैंने सोचा आप सबके लिए वीडियो बनती है क्यों एक दिन को खराब किया जाए आप सबके लिए वीडियो आनी चाहिए तो गैक्सी नूट 9 के कुछ ऐसे रियूमर्स आये हैं तीन तरह के रियूमर्स है चुकि मैं आप सबको बताने वाला हूं बारी बारी करके पहला जो मैं रियूमर्स बताऊंगा वो ऐसा होगा जो कि इतना खास नहीं है मुझे इंटरस्टिंग नहीं लगा जो दूसरा रियूमर्स है वो काफी जबर दस्तर जो तीसरा रियूमर्स है उसकी बात ही छोग दो आपको सुनके काफी अच्छा लगया तो उसको एट था काफी हर्त तक वैसा ही लगेगा गैलक्सी नोट नाइन भी और यहां पर जो नोट एट के आट डिसाइन था आपको यहाद है ग्लास बैग विद्ध यहां पर राउंट एजज और साथ में जो फ्रंट साइड पे कर्व डेज इज इस मिलती थी सेम वैसा ही मिलेग बड़ श्रिंक यहां पर बिजल मिल जाएंगे और सुनने में आये कि जो फिंगर्बेंट स्कैनर है वो फ्रंट साइड पर अंडर स्क्रीन होने वाला है या फिर आप पीछे की साइड आपको लग सकता है कैमरा स्के नीचे होगा पर जो स्ट्रॉंग डूमर्स है कि नोट स्कैनर देखने को मिल जाएगा बागी नोट नाइन में आपको पता है हाडवेर वगरा तो इस बार लेटेस्ट ही होगा एक दिजाइन के मामले में ज्यादा कुछ चेंजिस नहीं आने वाली है बस श्रिंक कर दिये जाएंगे बैजल जहाँ जादा और आपको बैक साइड पर डूल यहाँ पर कैमरास मिलेंगे शाहिद सेलफी कैमरास में भी डूल कैमरास मिल जाए जैसे कि आपने देखे यहाँ पर एट प्लस में तो देखते क्या होता है बर जो सेकिंड तरह के रिमर्स आ रहे है वो थोड़े से इंटरस्टिंग है आपर नोट 9 को लेकर नोट 9 में कह रहे हैं कि यहाँ पर फोल्डर कंसेक्ट को मिल सकता है अब फोल्डर कंसेट क्या है यहाँ इक बहुत ही बड़ी होने वाली है यहाँ बहुत बड़ी होने वाली है सेवन.illä仔 something inches की यहां पर डिस्प्ले हो सकती है जो की राउंड यहां पर rotate हो पाएगी यानि कि डिस्प्ले आपकी rotate हो जाएगी तो छोटी बड़ी जैसे भी आप कर पाएगे center से बड़ यहां पर जो पहले हमें सामसंग ने एक बार दिखाया थाकि जो डिस्प्ले यहां पर कर्व हो पाएगी वैसा कुछ यहां पर नहीं है यहां पर flexible डिस्प्ले नहीं है दो डिस्प्लेइस है जैसे की दो screens होने वाली है वोट वो combine होके एक बड़ी screen मिल जाएगी तो यह कुछ rumors आ रहे है galaxy note 9 के design के साथ अब तीसरे तरह कि जो rumors है वो काफी जादा interesting और मेरे लिए तो बहुत ही जादा है दोस्तो और यह जो technology है मैंने सोचा नहीं था कि इतनी जल्दी आ सकती imagine कर लिया था कि आने वाले time में कुछ ऐसा होने वाला है बड़ इतनी जल्दी galaxy note 9 में हो जाएगा तो ऐसा हमने अब कभी सूचा नहीं था जिन नहीं किया है क्या पहले मैं आपसे बात कर लेता हूँ अब यहां पर जो rumors आये हैं दूस्तों यहां पर chances है कि आपको full screen display देखने को मिल सकती है galaxy note 9 में अब full screen का मतलब यह नहीं मैं 18-9 के बार बात करो infinity display दो आपको पहले से ही मिल रही है बड़ यहां पर जो changes आ सकते हैं वो यह कि आपको front side पे बिल्कुल ही bezels ना मिले almost no bezel like iPhone 10 बट यहां पर आपको notch बगारा भी देखने को नहीं मिलेगा अब under screen fingerprint scanner की बात तो हो गई बड़ यहां पर Samsung कोछ अलगी करने जा रहा है अब यहां पर देखो under screen fingerprint scanner सबसे पहले लाएगा वीवो या one plus अब Samsung किसी चीज में पीछे कैसे चूटे तो यहां पर fingerprint scanner तो definitely screen के इंचे आने वाला है तो Apple से पहले Samsung यह काम कर देगा बड़ यहां पर जो सुनने को मिला है कि यह patent जारी हुआ है Samsung इस बार अपना front camera अपना earpiece अपने sensor सभी कुछ ही यहां पर screen के नीचे करने वाला है तो आप सोच के देखो आप Facebook या WhatsApp भी उसकर रहे हैं आपके पूरी screen पर आपको वाफसाइब दिख रहा है Facebook दिख रहा है बड़ आपको camera earpiece sensor कुछ भी नहीं दिख रहा है ना fingerprint scanner दिख र शुरू हो जाएगा आपके call आएगी आपका earpiece देखना शुरू हो जाएगा आपको fingerprint scanner यूज़ करना है तो आपको screen पर अचकर ना होगा तो यह सब चीज़े सोच के देखिए मलब सोच के परे है और यह चीज़ आएगी जल्दी इसका तो definite है बट यह थोड़ा सा chances कम है कि Note 9 में ही आए हो सकता है अगले साल S10 या फिर Note 10 में देखना को मिले बट या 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 आप भी chances है कह रहे है कि Note 9 में यह हो सकता है तो यह तीन तरह के rumors थे जो कि इस बार Galaxy Note 9 में बहुत जादा या पर rumor आ रहे हैं कि यह हो सकते है तो आप मुझे comment करके बताएं आपको क्या लगता है इन तीनों में से कौन से के जाला chances है इस बार आएंगे और आप किस चीज के लिए इंट्रस्टेज जाला हो foldable concept के लिए या फिर the full screen display के लिए मैं जो interested हूँ वो full screen display के लिए क्योंकि यहां पर foldable concept आ रहे है वो उसमें screen तो fold हो ही नहीं है वहाँ पर hinge मिल रहा है बट जो मैं चाहता हूँ वो यह पर disadvantage भी हो जाएगी दोस्तो disadvantage इस बात की कि phone आपका durable नहीं देगा अगर गलती से आप हाथ से छोड़ देते हो तो टूटना तो बिल्कुल बनता ही है बिल्कुल आपका phone टूटेगा ही टूटेगा बागी देखते है शायद Gorilla 6 आ जाए या Gorilla 7 आ जाए protection और आपका glass वो का आपके लिए आने वाला है तो उसके लिए ready देगा तो अभी इतना ही मैं मलता हूं आपको अगले एपसोड में एक अच्छी वीडियो के साथ और तब तक अपने और अपनी शानवाल के रखी किया and keep smiling and always take care guys